Welcome back to our channel. Today our topic is Van de Graaff generator. Van de Graaff generator हमारे पास एक ऐसा डिवाइस है जिसके जरिए से हम एक चार्ज पार्टिकल्स को एक्सेलरेट कराते हैं। Robert Jamieson van de Graaff जिसने डिजाइन किया था इस जनरेटर को, इसीलिए इसका नाम जो है that is van de Graaff generator है। It was design in 1929, 1929 में इसको डिजाइन किया गया था और इस जनरेटर के जरिए से हम एक चार्ज पार्टिकल्स को एक्सेलरेट कराते हैं। चार्ज पार्टिकल्स जब हमारे पास एक्सेलरेट करता है, वो किसकी वजह से हमारे पास चार्ज पार्टिकल्स यहां पर एक्सेलरेट करता है? इस van de Graaff generator से हाई पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होता है। जब हमारे पास हाई पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होता है, उस हाई पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से हमारे पास एक चार्ज पार्टिकल जो है वो क्या करता है, वो एक्सेलरेट करता है। तो van de Graaff generator जो हमारे पास जो है एक ऐसा डिवाइस है जिसके जरिए से हम एक चार्ज पार्टिकल्स को क्या करते हैं, एक्सेलरेट कराते हैं। तो वही यहां पर लिखा मैंने, it is a device in which we can accelerate positive charge particles. एक ऐसा डिवाइस है जिसके जरिए से हम पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स को एक्सेलरेट कराते हैं। और वो एक्सेलरेट क्यों करता है? क्योंकि इसके जरिए से हम हाई पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो डेवलप करते हैं। मिलियन वोल्ट्स का हम पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप करते हैं। अब किस तरीके से पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होता है, क्या मैकेनिज्म है इसमें, कंस्ट्रक्शन इसमें क्या है, वर्किंग क्या है, उस पर हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम इसके प्रिंसिपल पर डिस्कस करेंगे हम। तो देखिए पहला पॉइंट जो हमारे पास जो है discharge action of sharp point end pointed ends, जिसको कहा जाता है कोरोना डिस्चार्ज। तो देखिए यहां पर आपके पास क्या है, एक सोर्स है हमारे पास पॉजिटिव चार्ज का, आ, ये H V R high voltage rectifier है। इसके जरिए से हमारे पास पॉजिटिव चार्ज आ, इस स्प्रे कॉम्ब पर पॉजिटिव चार्ज आता है और ये पॉजिटिव चार्ज जो है वो डिस्चार्ज होता है यहाँ से, और सामने है बेल्ट, इस बेल्ट पर आ, आ जाता है पॉजिटिव चार्ज। और ये बेल्ट जब मूव करता है अपवर्ड डायरेक्शन में टॉप पर पहुंचता है तो ये पॉजिटिव चार्ज इस बेल्ट पर आता है और बेल्ट इस पॉजिटिव चार्ज को कैरी करता है और पहुंचाता है टॉप पर पहुंचाता है। और फिर यहां से हमारे पास जो है दूसरा कॉम यहां पर आपके पास है जिसको कहा जाता है कलेक्टिंग कॉम। कलेक्टिंग कॉम इस पॉजिटिव चार्ज को लेता है और फिर ये पॉजिटिव चार्ज हमारे पास इस चार्ज स्फेरिकल शेल पर, जो हमारे पास एक मेटालिक स्फेरिकल शेल है, इस मेटालिक स्फेरिकल शेल पर हमारे पास ये चार्ज आता है और वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है इसकी सरफेस पर। इस मेटालिक सरफेस, ये हमारे पास मेटालिक स्फेरिकल शेल है, इसकी सरफेस पर हमारे पास ये चार्ज आता है। तो जब हमारे पास इसकी सरफेस पर आ, जो चार्ज आता है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, तो इसकी वजह से यहां पर जो है एक हाई पोटेंशियल डेवलप हो जाता है, समझे आप, एक हाई पोटेंशियल डेवलप होता है। तो देखिए यहां पर हमारे पास क्या होता है, ये आपके पास सी वन स्प्रे कॉम है, यहां पर चार्ज को क्या किया जाता है, डिस्चार्ज किया जाता है, उसको कहा जाता है कोरोना कोरोना डिस्चार्ज, जो यहां पर लिखा है मैंने कोरोना डिस्चार्ज। यहां पर चार्ज को स्प्रे किया जाता है बेल्ट पर। और यहां पर हमारे पास दूसरा कॉम है जिसको बोलते हैं कलेक्टिंग कॉम, और कलेक्टिंग कॉम इस बेल्ट से चार्ज को लेता है और वो चार्ज हमारे पास इस चार्ज स्फेरिकल शेल के ऊपर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो दो प्रिंसिपल पर वर्क होता है, एक तो यहाँ पर चार्ज को डिस्चार्ज किया जाता है, एक तो यहाँ पर हमारे पास कोरोना डिस्चार्ज होता है, यहाँ पर कहाँ पर, स्प्रे कॉम्ब पर। और जो यहाँ पर मैंने पहले ही कहा था कि ये शार्प पॉइंटेड एंड्स हैं, यहाँ पर चार्ज डिस्चार्ज हो जाता है, वो बेल्ट पर आ जाता है और बेल्ट इस चार्ज को कैरी करती है, टॉप पर पहुंचाता है। और दूसरा पॉइंट हमारे पास क्या आता है, collecting action, that is charges are collected and distributed uniformly over the hollow sphere. और दूसरा हमारे पास कलेक्टिंग एक्शन यहाँ पर होता है, ये आपके पास कलेक्टिंग कॉम है, वो इस इन पॉजिटिव चार्ज को लेता है और वो पॉजिटिव चार्ज हमारे पास इस चार्ज स्फेरिकल शेल के ऊपर आ जाते हैं, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो, डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, जिसकी वजह से इस चार्ज स्फेरिकल शेल पर एक हाई पोटेंशियल इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो है वो डेवलप हो जाता है। तो ये हमारे पास दो प्रिंसिपल हैं, इन दो प्रिंसिपल पर हमारे पास जो है van dee Graaff generator जो है वर्क करता है। तो ये आ, अभी मैंने प्रिंसिपल बोला, अब हम इस पर डिस्कस करेंगे किस तरीके से चार्ज यहाँ पर हमारे पास डेवलप होता है और किस तरीके से बेल्ट पर आता है और कंस्ट्रक्शन के साथ साथ में वर्किंग भी इसकी आपको बोलूंगा मैं। तो यहीं से हम शुरू करेंगे। जैसे मैंने आपको कहा कि ये जो हमारे पास प्रिंसिपल बोला, अब कंस्ट्रक्शन है तो कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले हाई वोल्टेज रेक्टिफायर है, ये आपके पास हाई वोल्टेज रेक्टिफायर है और आ, इसी के साथ साथ कंस्ट्रक्शन के साथ साथ मैं वर्किंग भी आपको बोलूंगा मैं। हाई वोल्टेज रेक्टिफायर है, सोर्स है पॉजिटिव चार्ज का, और हाई वोल्टेज रेक्टिफायर का एक एंड अर्थ के साथ कनेक्ट है, आ, जिसको हम नेगेटिव एंड बोलेंगे हम, और दूसरा एंड हमारे पास का पॉजिटिव है, और ये किसके साथ कनेक्ट है, कनेक्ट है स्प्रे कॉम के साथ कनेक्ट है, जो यहां पर मैंने लिखा है स्प्रे कॉम सी वन, स्प्रे कॉम के साथ वो कनेक्ट है। तो स्प्रे कॉम्स का हमारे पास शार्प एजेस हैं, देखिए आप, आपके पास जो नजर आ रही हैं वो शार्प एजेस नजर आ रही हैं। तो आपको पता है इन शार्प एजेस पर पॉजिटिव चार्ज आता है, वो किस तरीके से पॉजिटिव चार्ज आता है, क्योंकि ये आपके पास सोर्स है, हम कहेंगे हाई वोल्टेज रेक्टिफायर है। इस हाई वोल्टेज रेक्टिफायर की वजह से जो हमारे पास शार्प एजेस पर एटम्स जो होते हैं, एटम्स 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 इलेक्ट्रॉन को लूज करता है, वो इलेक्ट्रॉन जो है वो मूव करते हैं कहाँ की तरफ, अर्थ की तरफ मूव करते हैं। तो जो एटम इलेक्ट्रॉन को लूज करता है उस पर चार्ज क्या जाता है, पॉजिटिव आता है। इसीलिए हमारे पास इस शार्प एजेस पर पॉजिटिव चार्ज आते हैं। क्यों? क्योंकि ये हाई वोल्टेज रेक्टिफायर की वजह से इलेक्ट्रॉन यहाँ से मूव करते हैं, इलेक्ट्रॉन यहाँ से मूव करते हैं और अर्थ में चले जाते हैं। इस वजह से हमारे पास इस शार्प एजेस पर पॉजिटिव चार्ज आता है। तो यहाँ पर हमारे पास ये पॉजिटिव चार्ज जो है वो क्या है, अपीयर हो जाता है। अब देखिए ये शार्प एजेस क्यों बनाई जाती हैं, ऐसे शार्प एजेस आपको पता है ये पॉजिटिव चार्ज जो हमारे पास आता है आ, किस पर, इन शार्प एजेस पर जो पॉजिटिव चार्ज आता है, तो यहाँ पर चार्जेस की डेंसिटी जो होती है वो काफ़ी हाई होती है। वो क्यों चार्ज के एजेस, हमारे पास चार्ज की डेंसिटी इन शार्प एजेस पर काफ़ी हाई क्यों होती है, क्योंकि डेंसिटी जो हमारे पास चार्ज की जो डेंसिटी होती है वो किसको होता है, charge per unit surface area के इक्वल होता है। अगर हमारे पास एरिया यहाँ पर कम होगा तो चार्जेस की डेंसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी, क्योंकि डेंसिटी जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया होता है। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास यहाँ पर डेंसिटी एरिया कम है तो यहाँ पर चार्जेस जो है वो ज्यादा एग्जिस्ट करेंगे। जब चार्जेस ज्यादा एग्जिस्ट करेंगे यहाँ पर तो देखिए इन शार्प एजेस के बीच में यहाँ पर एयर है, फिर सामने बेल्ट है, यहाँ पर बेल्ट है। अब देखिए चार्जेस की डेंसिटी की वजह से जो एयर एटम्स, एयर्स के एटम जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, आयोनाइज हो जाएंगे। तो यहाँ से एयर के एटम से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, इलेक्ट्रॉन एटम इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, वो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, वो इलेक्ट्रॉन इस शार्प एजेस पर जो पॉजिटिव चार्ज है उसको न्यूट्रलाइज करेगा, उसको खत्म करेगा, समझे आप। जो एटम इलेक्ट्रॉन को लूज करता है तो उस पर चार्ज क्या आ जाता है, पॉजिटिव आ जाता है। तो इसी तरीके से हमारे पास ये एटम जो होंगे, जो यहाँ पर हमारे पास शार्प एजेस और बेल्ट, ये जो हमारे पास बेल्ट है, बेल्ट के बीच में एटम्स, बेल्ट और शार्प एजेस के बीच में जो एटम्स होंगे एयर्स के, वो आयोनाइज हो जाएंगे और इसी तरीके से हमारे पास ये पॉजिटिव चार्ज मूव करता जाएगा और बेल्ट तक पहुंचेगा। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास अब दूसरे एटम्स के साथ भी ऐसा ही होगा, आ, वो भी एटम इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, फिर एटम्स को इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, वो इलेक्ट्रॉन इस एटम पर फॉल करेगा जो पॉजिटिव चार्ज एटम है इसको न्यूट्रलाइज करेगा, और दूसरा एटम भी हमारे पास क्या हो जाएगा, उस पर भी पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और इसी तरीके से बेल्ट का जो हमारे पास एटम होगा, बेल्ट का एटम भी इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा। जब बेल्ट का एटम इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, वो इलेक्ट्रॉन इस एयर मॉलिक्यूल्स के या एयर एटम्स के, एयर एटम्स जो हमारे पास है जिसका, जिस पर पॉजिटिव चार्ज है, बेल्ट का एटम इलेक्ट्रॉन को जब लूज करेगा तो वहां से वो जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा वो इस पॉजिटिव चार्ज को क्या करेगा, न्यूट्रलाइज करेगा। एयर के एटम्स पर जो चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, उसको न्यूट्रलाइज करेगा। अब जो बेल्ट पर हमारे पास बेल्ट के एटम ने इलेक्ट्रॉन को लूज किया, जब इलेक्ट्रॉन को लूज किया तो बेल्ट पर चार्ज क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा। तो ये मैकेनिज्म है यहां पर किस तरीके से बेल्ट पर पॉजिटिव चार्ज आता है, समझे आप। तो यहां पर चार्ज क्या हो जाता है, वो इंड्यूस्ड हो जाता है। तो इस तरीके से हमारे पास क्या हो जाता है, चार्ज की डेंसिटी की वजह से एयर के एटम आयोनाइज हो जाते हैं, समझे आप। इसी तरीके से हमारे पास ये पॉजिटिव चार्ज ट्रांसफर हो जाएगा और बेल्ट पर, बेल्ट भी फिर हमारे पास बेल्ट भी क्या करेगी, इलेक्ट्रॉन को लूज करेगी, इस पर भी चार्ज क्या आ जाएगा, वो पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो बेल्ट पर किस तरीके से चार्ज आ जाता है पॉजिटिव, आ, आ, वो इस तरीके से चार्ज पॉजिटिव आता है। तो इस ये जो यहाँ पर फिनोमेना होता है, जो यहाँ से हमारे पास अब ये आ, आ, जो स्प्रे कॉम जो है ये चार्ज को किस तरीके से स्प्रे करता है बेल्ट पर, वो इस तरीके से जो मैंने मैकेनिज्म मैंने आपको यहां पर बोला। तो इस फिनोमेना को कहा जाता है कोरोना डिस्चार्ज, समझे आप। इलेक्ट्रिक विंड की तरह हमारे पास जो है ये चार्जेस जो है हमारे पास किस पर, इस बेल्ट पर आते हैं। अब ये बेल्ट जो है ये मूव करती है इस पुली के ऊपर। पुली कैसे मूव करती है, पुली को, पुली कनेक्ट होता है मोटर के साथ, मोटर इस पुली को मूव कराती है और पुली के ऊपर ये बेल्ट होती है, जैसे चक्की में होता है, तो ये बेल्ट जो है मूव करती है अपवर्ड डायरेक्शन में। तो जो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज हमारे पास इस बेल्ट पर आए थे वो आहिस्ता आहिस्ता पॉजिटिव चार्ज टॉप पर पहुंचेंगे। जब टॉप पर वो पॉजिटिव चार्ज पहुंचेंगे, यहाँ पर टॉप पर पहुंचेंगे क्योंकि ये बेल्ट मूव कर रही है इस पुली के ऊपर ऐसे ऐसे, तो यहाँ पर जब ये पॉजिटिव चार्ज पहुंचेंगे तो यहाँ पर भी वही फिनोमेना होगा जो यहाँ पर होगा। अब देखिए पॉजिटिव चार्ज जब यहाँ पर पहुंचेंगे, बीच में एयर है, एयर का एटम है, एयर का एटम इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, वो इलेक्ट्रॉन जब इन जो बेल्ट पर पॉजिटिव चार्ज है वो इलेक्ट्रॉन जब बेल्ट के पॉजिटिव चार्ज पर फॉल करेगा तो वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा हमारे बेल्ट पर जो पॉजिटिव चार्ज होगा उसको न्यूट्रलाइज करेगा। न्यूट्रलाइज करके एटम आपका क्या हो जाएगा, एयर का एटम पॉजिटिव हो जाएगा, एयर का एटम, एयर के एटम पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो फिर क्या होगा, ये आपके पास कलेक्टिंग कॉम है, कलेक्टिंग कॉम के एटम इलेक्ट्रॉन को लूज करेंगे और वो इलेक्ट्रॉन एयर के एटम पर फॉल करेगा। जो पॉजिटिवली एटम है, पॉजिटिव चार्ज एटम है, उस पर यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, इस एयर के एटम पर फॉल करेगा जिस एटम पर पॉजिटिव चार्ज है। तो जब आ, क्या करेगा, इस, आ, इसको न्यूट्रलाइज करेगा, इस पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करेगा, तो फिर हमारे पास जब ये कॉम इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा तो इस कॉम पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। जो मैकेनिज्म यहाँ पर वही मैकेनिज्म यहाँ पर भी होगा, समझे आप, बिल्कुल वैसे उसी तरीके से पॉजिटिव चार्ज कैसे इस कॉम पर आ, हमारे पास पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। हमारे पास पॉजिटिव चार्ज इस बेल्ट पर था ना, तो वो वहां से ट्रांसफर हो जाएगा, वो इस कलेक्टिंग कॉम पर वो पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा इसी मैकेनिज्म के जरिए से। अब जब वो पॉजिटिव चार्ज यहां पर इस कलेक्टिंग कॉम पर वो पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, अब ये बेल्ट जो नीचे आएगी, अब इस पर कोई चार्ज नहीं आए होगा। ये बेल्ट जब नीचे आएगी फिर से नीचे आएगी, क्योंकि ये बेल्ट इस पुली के ऊपर ऐसे ऐसे मूव करेगी। अब इस साइड कोई चार्ज नहीं होगा, नीचे जब पहुंचेगा, जब यहां पर पहुंचेगा फिर से चार्जेस को लेगा यहां से, उसी फिनोमेना के जरिए से कोरोना डिस्चार्ज की वजह से पॉजिटिव चार्ज को लेगा और पॉजिटिव चार्ज टॉप पर पहुंचेंगे, और फिर यहाँ पर इंडक्शन की वजह से जो अभी मैंने कहा चार्ज इंड्यूस हो जाएगा किस पर, कलेक्टिंग कॉम पर, फिर वो चार्ज यहाँ पर पहुंचेगा और कलेक्टिंग कॉम उस चार्ज को लेगा, पॉजिटिव चार्ज को, और वो फिर पॉजिटिव चार्ज ऐसे ऐसे आ, इस हॉलो स्फीयर जो हमारे पास है, हॉलो मेटालिक स्फीयर की सरफेस पर ये पॉजिटिव चार्जेस आ जाते हैं, समझे आप। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, देखिए चार्जेस जो हमारे पास जो होते हैं वो हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ मूव करते हैं, क्योंकि यहाँ पर पोटेंशियल जो होगा वो क्या होगा, वो हायर होगा, और यहाँ पर क्या होगा, लो होगा। क्यों हायर होगा, देखिए हमारे पास यहाँ पर हायर क्यों होगा, जितना पोटेंशियल सरफेस पर होता है, जितना इलेक्ट्रिक पोटेंशियल सरफेस पर होगा उतना ही सेंटर में भी होगा। तो एक तो वो हमारे पास हम उस पोटेंशियल को वी से रिप्रेजेंट करेंगे, दूसरा हमारे पास पोटेंशियल जो होगा, जो यहां पर हमारे पास चार्जेस हैं, समझे आप, इनका भी पोटेंशियल होगा, उसको हम वी डैश से रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये वी हो गया सरफेस वाला पोटेंशियल, जितना सरफेस पर होता है उतना ही अंदर भी होता, होता है, और दूसरा हुआ जो यहां पर चार्जेस हैं उनका पोटेंशियल, इसका मतलब यहां पर जो पोटेंशियल जो होगा वो कितना होगा, वी प्लस वी डैश होगा, समझे आप, कहां पर, यहां पर सेंटर पर, और सरफेस पर कितना होगा वो वी होगा, इसका मतलब यहां पर कितना होगा वी होगा, और यहां पर कितना होगा वी प्लस वी डैश होगा। इसी वजह से हमारे पास ये चार्जेस फ्लो करते हैं, यहां पर हायर पोटेंशियल है, सरफेस पर लोअर पोटेंशियल है, तो चार्जेस फ्लो करेंगे हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ। तो फिर हमारे पास ये चार्जेस जो हैं वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं इसकी सरफेस पर। तो चार्जेस आते जाएंगे, आते जाएंगे किस पर, इसकी सरफेस पर चार्जेस आते जाएंगे, और जब हमारे पास चार्जेस फिर क्या हो जाते हैं, फिर इसकी सरफेस पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। तो चार्ज आता जाएगा, आता जाएगा, आता जाएगा, आता जाएगा, इसका पोटेंशियल बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा इसका पोटेंशियल। तो इसका पोटेंशियल जब बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, तो देखिए मिलियन वोल्ट्स का पोटेंशियल यहां पर बनेगा। तो जितना पोटेंशियल यहां पर होगा उतना ही सेंटर में भी हमारे पास पोटेंशियल होगा, इस चार्ज स्फेरिकल शेल के सेंटर में भी उतना ही पोटेंशियल होगा। अब देखिए अब कैसे हम एक चार्ज पार्टिकल्स को एसेलरेट कराते हैं, क्योंकि अब देखिए पोटेंशियल बन गया, आपके पास हाई पोटेंशियल बना, एक इलेक्ट्रिक पोटेंशियल काफी हाई, अ, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो है वो डेवलप्ड हुआ, किस पर, इस चार्ज स्फेरिकल शेल पर। जितना इस, इस, इस चार्ज स्फेरिकल शेल के ऊपर, अ, हमारे पास इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होगा उतना ही सेंटर में भी होगा। अब आपके पास यहाँ पर एक आई शेप ट्यूब है, आई शेप ट्यूब में यहाँ पर आपके पास सोर्स है पॉजिटिव आयन का, यहाँ पर आपके पास एक पॉजिटिव आयन बनता है, एक हमारे पास एक सोर्स है, यहाँ पर हमने एक पॉजिटिव आयन को रखा है। तो देखिए इस पॉजिटिव आयन, आ, ये ट्यूब है और नीचे हमारे पास एक टारगेट है, टारगेट पर आप कुछ भी रख सकते हो। आप अगर हमारे पास यहाँ पर हाई पोटेंशियल है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल यहाँ पर क्या है, हाई है, तो उतना ही पोटेंशियल यहाँ पर भी होगा। इसका मतलब पॉजिटिव चार्ज हमारे पास कहाँ पर होगा, ये पॉजिटिव आयन जो हमारे पास कहाँ पर होगा, वो हाई पोटेंशियल पर होगा। तो जब हमारे पास ये हाई पोटेंशियल पर होगा तो इस हाई पोटेंशियल की वजह से क्या होगा, ये पॉजिटिव आयन जो है एक्सेलरेट करेगा कहां की तरफ, नीचे की तरफ, टारगेट की तरफ। क्यों? क्योंकि हमारे पास पॉजिटिव चार्ज जो है, कोई भी चार्ज जो है वो हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ मूव करता है। तो यहां पर एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा, ये हायर पोटेंशियल पर होगा, यहां पर सेंटर में हमारे पास ये पॉजिटिव आयन हायर पोटेंशियल पर होगा और टारगेट हमारे पास क्या है, लोअर पोटेंशियल पर है। तो इस हाई पोटेंशियल की वजह से जो टॉप यहां पर हम कहेंगे पोटेंशियल डिफरेंस जो हमारे पास यहां पर जो बन रहा है वो काफी हाई पोटेंशियल डिफरेंस बन रहा है और उस हाई पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से ये पॉजिटिव आयन एक्सेलरेट करेगा कहां की तरफ, टारगेट की तरफ। तो टारगेट पर हमारे पास एटम भी हो सकता है, न्यूक्लियस भी हो सकता है, उस पर ये हाईली एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल जो है टकराएगा, हमारा न्यूक्लियस वो टूट सकता है। किसी भी पर्पस के लिए हम इसको यूज में लाते हैं, किसको, इस हाईली एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल्स को, जो हमारे पास चार्ज पार्टिकल्स इस ट्यूब में मूव करेगा नीचे की तरफ, एक्सेलरेट करेगा नीचे की तरफ और टारगेट पर स्ट्राइक करेगा। तो ये जो हमारे पास इस तरीके से हमारे पास एक potential difference, high potential difference create हो जाता है, कहां पर, इस चार्ज स्फेरिकल शेल पर, और उसकी वजह से हमारे पास ये पॉजिटिव आयन जो है वो एक्सेलरेट करता है कहां की तरफ, टारगेट की तरफ। तो ये जो हमारे पास है इसको कहा जाता है that is known as van de Graaff generator. अब हम इसको कितना पोटेंशियल देते हैं, कितना चार्ज करते हैं, किसको, इस चार्ज स्फेरिकल शेल को हम कितना चार्ज देंगे, हम कितना चार्ज इस पर आता है। तो देखिए हम इसको कितना चार्ज देते हैं, आपको पता है यहां पर हमारे पास ये पॉजिटिव चार्ज लीक, लीक भी करता है, लीकेज ऑफ पॉजिटिव चार्ज होता है। वो कैसे लीकेज ऑफ पॉजिटिव चार्ज होता है, देखिए जब भी हमारे पास इस पर चार्ज आता है, किस पर, ये जो आपके पास जो है, आ, इस चार्ज स्फेरिकल शेल पर हमारे पास जब ये पॉजिटिव चार्ज आता है, पॉजिटिव चार्ज आता है तो ये अपने सराउंडिंग में, आपको पता है पॉजिटिव चार्ज के सराउंडिंग में इलेक्ट्रिक फील्ड बनता है। तो देखिए अगर हम कहेंगे, आ, इलेक्ट्रिक फील्ड जो हमारे पास जो बन रहा है वो कितना आपके पास आ रहा है, आ, हम कहेंगे वो आपके पास जो है जिसको बोलते हैं ईयर की ब्रेकडाउन फील्ड, आ, वो कितना है, three into ten rate power six volt per metre. समझे आप, ये आपके पास एक्सप्रेशन कहां से है, आपको पता है इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वोल्टेज पर यूनिट लेंथ के इक्वल होता है। तो अगर हमारे पास ये पॉजिटिव चार्ज अपने सराउंडिंग में कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड बना रहा है, three into ten rate power six volt per metre, आ, इलेक्ट्रिक फील्ड बना रहा है, तो यहां पर इस वैल्यू पर जब हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी बनेगी इन पॉजिटिव चार्ज की वजह से, चार्ज स्फेरिकल शेल की वजह से इसके सराउंडिंग में अगर इतनी इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, तो फिर हमारे पास आ, इस वैल्यू पर हमारे पास जो एयर जो होता है चार्ज स्फेरिकल शेल के बाहर जो एयर होगा वो आयोनाइज नहीं होगा, हमारे पास एयर जो है वो आयोनाइज नहीं होगी। लेकिन जो ही इलेक्ट्रिक फील्ड इस पॉजिटिव चार्ज की इलेक्ट्रिक फील्ड इससे एक्सीड करेगी, ज्यादा हो जाएगी, कितनी एक्सीड करेगी, किससे, three into ten पर, अ, टेन, टेन पर सिक्स वोल्ट पर मीटर से जो ही एक्सीड करेगी तो फिर क्या हो जाता है, ये जो हमारे पास चार्ज स्फेरिकल शेल के बाहर जो हमारे पास एयर जो होते हैं, एयर के एटम्स क्या हो जाते हैं, वो आयोनाइज हो जाते हैं। एयर के एटम जो ही आयोनाइज हो जाएंगे तो एटम से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा, एटम से जब इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा वो इलेक्ट्रॉन, आ, मिल जाएगा किसके साथ, इस पॉजिटिव, आ, चार्ज के साथ। तो इलेक्ट्रॉन जब फॉल करेगा इस पॉजिटिव चार्ज पर तो ये पॉजिटिव चार्ज क्या, क्या, क्या करता है, वो न्यूट्रलाइज हो जाता है। इसका मतलब यहां से पॉजिटिव चार्ज क्या हो जाएंगे, वो लीकेज हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज का। पॉजिटिव चार्ज मूव नहीं करता है, हालांकि एयर के एटम से इलेक्ट्रॉन आएगा और इसके पॉजिटिव चार्ज को क्या करेगा, न्यूट्रलाइज करेगा। इसको कहा जाता है लीकेज ऑफ चार्ज। क्या कहते हैं इसको, लीकेज ऑफ चार्ज। क्यों? जब हमारे पास इस पॉजिटिव चार्ज, जो हमारे पास ये पॉजिटिव चार्ज है, ये अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड जो बनाएगा, वो इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो एक्सीड करेगी इसे three into ten पर सिक्स वोल्ट पर मीटर, अ, वोल्ट पर मीटर से ज्यादा जब हो जाएगी तो एयर्स के एटम्स क्या हो जाते हैं, आयोनाइज हो जाते हैं और फिर वहां से इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं और इनके पॉजिटिव चार्ज को क्या करते हैं, न्यूट्रलाइज करते हैं। उसकी वजह से क्या हो जाता है, इसका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कम हो जाता है। समझे आप, जो पोटेंशियल जो डेवलप होता है, काफी हाई वोल्ट का पोटेंशियल डेवलप होता है, वो क्या हो जाता है, वो कम हो जाता है। तो इसका मतलब यहां पर हमारे पास क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज की लीकेज होती है, पॉजिटिव चार्ज लीक करता है। समझे आप, जब इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इससे ज्यादा हो जाती है। इसको मिनिमाइज करने के लिए, इस पॉजिटिव चार्ज को, पॉजिटिव चार्ज जो हमारे पास लीक करता है, इसको मिनिमाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, इस van de Graaff generator को हम एक स्टील चैम्बर में रखते हैं, जो यहां पर लिखा है मैंने स्टील चैम्बर, इसको हम स्टील चैम्बर में रखते हैं। जब इसको हम स्टील चैम्बर में रखते हैं तो यहां पर हम गैस डालते हैं, मीथेन या नाइट्रोजन की गैस को डालते हैं हाई प्रेशर पर। उससे क्या हो जाता है, जो हमारे पास लीकेज ऑफ चार्ज होता है हमारे पास वो कम हो जाता है। तो ये हमारे पास है कि किस तरीके से हम ये जो हमारे पास है चार्ज के लीकेज को कम करना होता है तो हम इसको स्टील चैम्बर में रखते हैं, तभी जाकर हम इसको स्टील चैम्बर में रखते हैं और उसमें हम गैस को रखते हैं, मीथेन और नाइट्रोजन को रखते हैं, एट हाई प्रेशर पर रखते हैं, क्योंकि हमने, हमें ज्यादा से ज्यादा चार्ज किस पर, इस चार्ज स्फेरिकल शेल पर हमें, हमें ज्यादा से चार्ज, ज्यादा चार्ज रहना चाहिए, तभी जाकर एक हाई पोटेंशियल डेवलप्ड होता है और जिसकी वजह से ये चार्ज पार्टिकल एक्सेलरेट करता है कहां की तरफ, टारगेट की तरफ। तो ये हमारे पास था van de Graaff generator और इसकी मैंने वर्किंग भी आप बोली और साथ-साथ मैंने इसकी कंस्ट्रक्शन बोली, इसमें हमारे पास क्या-क्या होता है। अब ये van de Graaff generator कहां पर यूज में लाया जाता है? Van de Graaff generator जो हमारे पास जो होता है, it is use to trigger the nuclear reactions. Nuclear reactions को चलाने के लिए, आ, इस हमारे पास जो है van de Graaff generator का यूज होता है, क्योंकि वहां पर हाईली एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल्स का यूज होता है न्यूक्लियर रिएक्शंस को चलाने के लिए। तो ये हाईली एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल्स, आ, हम यहां पर प्रोड्यूस कर सकते हैं और वो उसी हाईली एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल से न्यूक्लियर रिएक्शन जो हमारे पास जो है वो चल पड़ती है। दूसरा हमारे पास इसकी यूज क्या है, आ, ये जो हमारे पास beam of highly accelerated charge particles, uh, break the atoms, atoms को तोड़ने के लिए हाईली एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल्स का यूज होता है। Beam of highly accelerated charge particle, highly accelerated charge particles के बीम, आ, जो होते हैं वो क्या करते हैं, न्यूक्लियस को तोड़ते हैं, एटम को तोड़ते हैं, किसमें, न्यूक्लियर physics में। आ, इसका मतलब न्यूक्लियर physics में हाईली एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल्स का यूज होता है। इसी तरीके से मेडिक, मेडिकल ट्रीटमेंट्स के लिए भी इसमें यूज, इसको यूज में लाया जाता है। Beam of highly accelerated charge particles is used for the treatment of cancer. Cancer की ट्रीटमेंट्स के लिए भी इसको यूज में लाया जाता है। किसको? हाईली एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल्स को। तो हाईली एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल्स कौन प्रोड्यूस करता है? Van de Graaff generator produce करता है। तो वही यहाँ पर देखिए मैंने ये जो आ, अभी जो कंस्ट्रक्शन इसकी बोली मैंने, जो मैंने आपको बोला, इसका वर्किंग बोला, वो सब कुछ मैंने यहाँ पर लिखा है। देखिए कंस्ट्रक्शन में हाई वोल्टेज रेक्टिफायर यहाँ पर आपको नजर आ रहा है, आ, स्प्रे कॉम है, ये आपके पास स्प्रे कॉम है, इंसुलेटिंग बेल्ट है, ये पुली के ऊपर इंसुलेटिंग बेल्ट मूव कर रही है, ये बेल्ट है हमारे पास है, और पुलीज है हमारे पास हैं जिनके ऊपर बेल्ट मूव कर रही है, pulleys P one and P two, जो पुलीज लिखा है मैंने P one P two. Collecting comb है, यहाँ पर आपके पास कलेक्टिंग कॉम है जो चार्जेस को लेता है, और हॉलो मेटालिक स्फीयर, ये आपके पास हॉलो मेटालिक स्फीयर है जिसके ऊपर चार्जेस यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। डिस्चार्ज ट्यूब है, ये आपके पास आई शेप डिस्चार्ज ट्यूब है, आ, यहाँ पर आपके पास जो है जो सोर्स है पॉजिटिव आयन का, जिसकी वजह से ये पॉजिटिव आयन एसेलेरेट करता है कहाँ की तरफ, टारगेट की तरफ। इसके बाद आपके पास स्टील चैम्बर है, इस van de Graaff generator को एक स्टील चैम्बर में रखा जाता है। और इसके बाद वर्किंग जो है, जो अभी मैंने डिस्कस किया वही आपके पास है। The positive charge is spread on the belt with the help of spray comb. ये हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है, स्प्रे किया जाता है बेल्ट पर, किसकी वजह से, इस स्प्रे कॉम की वजह से। और इसके बाद हमारे पास क्या है, the belt carries the positive charge to the top. फिर ये बेल्ट जो है कैरी करती है पॉजिटिव चार्ज को, कहाँ पर, टॉप तक पहुंचाती है। Positive charge are collected by the comb C two. Positive charge को कलेक्ट करता है कॉम, कौन सा, C two comb, collecting comb इसको कलेक्ट करता है and transferred to the outside of the sphere and the uncharged belt turn down, turn down. इसके बाद ये बेल्ट नीचे आ जाती है, अनचार्ज बेल्ट नीचे आती है, इस पर कोई चार्ज नहीं होता है। नीचे से फिर ये चार्ज को लेती है टॉप पर, और यहाँ पर ये चार्जेस जो हमारे पास होते हैं, जो कलेक्टिंग कॉम इन चार्जेस को लेता है, वो चार्जेस यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं किस पर, इस चार्ज स्फेरिकल शेल पर। इसके बाद क्या हो जाता है, this process continues till the potential of spherical shell become maximum. तो ये चार्जेस आते जाते हैं किस पर, इस चार्ज स्फेरिकल शेल पर, जब तक ना इसका पोटेंशियल मैक्सिमम हो जाए। तो इसके बाद क्या हो जाता है, due to high potential difference positive charge produced by I shaped tube is accelerated to the to hit the, यहां पर हिट लिखा है, to hit the target having energy equal to Q V. इसके बाद क्या होता है, ये आपके पास I shaped positive, I shaped discharge tube है और यहाँ पर आपके पास पॉजिटिव चार्ज है जिसको हम पॉजिटिव आयन कहेंगे हम। तो एक हाई पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से यहाँ पर हाई पोटेंशियल होगा, यहाँ पर लो होगा, तो हाई पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से ये पॉजिटिव आयन एसेलेरेट करता है कहाँ की तरफ, टारगेट की तरफ, टारगेट को हिट करता है। और इस हाईली एसेलेरेटेड चार्ज पार्टिकल्स जो हमारे पास होता है, इसकी एनर्जी किसके होती है, क्यू वी के होती है। क्यू होता है चार्ज, और जो हमारे पास जो चार्ज मूव करता है वो उस चार्ज की वैल्यू, और वी क्या होता है, potential difference, and V is potential difference. तो ये हमारे पास था, डिस्कस किया हमने van de Graaff generator क्या है उसको हमने डिस्कस किया, इसकी कंस्ट्रक्शन हमने पढ़ी, इसका प्रिंसिपल पढ़ा, वर्किंग पढ़ी, और इसका हमने यूजेस भी पढ़ा हमने। Okay, good bye, thank you.